Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे 17 जनवरी 2023, यानी आज का ही ये UPDATE है। कानपुर यूनिवर्सिटी की तरफ से ये UPDATE आया है आपके मार्क्स को लेकर के कि जो आपके, अ, मार्क्स रहेंगे, क्वेश्चंस कितने रहेंगे, उसको लेकर के यूनिवर्सिटी ने एक UPDATE दिया है। अ, 17 जनवरी का ही ये नोटिस जारी हुआ है यूनिवर्सिटी की तरफ से, ऑफिशियल नोटिस है। आप, अ, ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर के इसको चेक कर सकते हैं। तो इसमें ये बताया गया है कि अच्छा, उससे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप कानपुर यूनिवर्सिटी से बीएड फर्स्ट सेमेस्टर आपका हो या थर्ड सेमेस्टर हो, अगर आपने अभी तक हमारे नोट्स ना लिए हो तो उसके लिए आप हमें इस नंबर पर मैसेज करके हमारे नोट्स ले सकते हैं। हमारे नोट्स लेने के बाद आपको बाहर से कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये जो नोटिस आया है आज का, इसमें क्या है, अ, एन ई पी दो हज़ार बाईस तेईस, ठीक है। परीक्षा की अवधि 2 घंटे की, आप सभी को पता है कि आपका एग्जाम 2 घंटे का होना है। जिस संबंध में एनईपी स्नातक परास्नातक यानी ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन, आपका बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो या एमए एमएससी एमकॉम हो, ठीक है, या फिर कोई भी सेमेस्टर परीक्षाएँ हेतु निर्गतीय निर्देश क्रमानुसार निम्नवत है। प्रश्न पत्र पूर्णांक 50 के लिए ऐसे, अ, प्रश्न पत्र या ऐसा आपका एग्जाम, अ, चाहे वो स्नातक हो परास्नातक हो, जिसका 50 नंबर के लिए है, आपका एग्जाम 50 नंबर का नहीं होना है, आपका कितना होना है, आपका एग्जाम 75 नंबर के लिए होना है। तो इसमें आपको मार्क्स क्या रहेंगे देखिएगा। अभी जो कुछ दिन पहले UPDATE था उसमें कुछ और था, इसमें कुछ और है, लेकिन इसमें बताया गया है प्रश्न पत्र पूर्णांक 75 के लिए, यानी कि आपका जो प्रश्न पत्र रहेगा वो 75 नंबर का रहेगा। इसमें attempt all questions in section A, जो आपका सेक्शन ए रहेगा उसमें आपको सभी क्वेश्चंस करने हैं। क्या करना है, उसमें आपको सारे क्वेश्चंस हल करने हैं। Attempt one question from section B and C both, आपका जो सेक्शन बी रहेगा सेक्शन सी रहेगा, उनमें से आपको एक एक क्वेश्चन सॉल्व करना है। डियर फ्रेंड, आप समझिए यहाँ पे टोटल क्वेश्चन सेक्शन जो ए रहेगा आपका, उसमें टोटल क्वेश्चंस आपके 9 रहेंगे, जैसा कि पहले ही आपको बताया गया 9 क्वेश्चंस रहेंगे। क्वेश्चंस टू बी अटेम्प्ट, 9 के 9 पूरे क्वेश्चंस करने हैं। अभी तक जो हम लोग बता रहे थे उसमें दिया था कि 3 नंबर का क्वेश्चन रहेगा, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क्स पर, पर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन के लिए आपको 5 नंबर मिलेंगे, यानी कि 5 नंबर का क्वेश्चन आपको यहाँ करना है। 9 के 9 सारे क्वेश्चंस करने हैं, 45 नंबर आपको सेक्शन ए से मिलेंगे। जो सेक्शन बी आपका रहेगा इसमें टोटल 4 क्वेश्चंस दिए जाएँगे, लेकिन उन चारों क्वेश्चंस में से अटेम्प्ट आपको केवल एक ही क्वेश्चन करना है, 3 आपको छोड़ देने हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन के लिए आपको 15 नंबर मिलेंगे, यानी कि ये जो क्वेश्चन रहेगा आपका लॉन्ग रहेगा और ये 15 नंबर में जाएगा। कितने नंबर में जाएगा सर? 15 नंबर में क्वेश्चन आपका ये जाएगा, और अगर पूरा क्वेश्चन सही है 15 नंबर आपको यहां से मिलते हैं।
जो सेक्शन सी है हमारा, इसमें भी आपको चार क्वेश्चंस दिए जाएंगे और इसमें भी आपको एनी वन क्वेश्चन, कोई एक क्वेश्चन करना है, तीन क्वेश्चन छोड़ देने हैं, ठीक है। मार्क्स पर क्वेश्चन यानी कि एक क्वेश्चन के लिए आपको पंद्रह नंबर मिलेंगे, यह भी आपका लॉन्ग क्वेश्चन है। तो कुल मिलाकर के आपके दो क्वेश्चंस लॉन्ग आएंगे जिनके लिए आपको तीस नंबर मिलते हैं और नौ क्वेश्चंस आपके शॉर्ट रहेंगे, यानी कि वेरी शॉर्ट नहीं, शॉर्ट क्वेश्चंस रहेंगे। एक क्वेश्चन के लिए आपको पांच नंबर मिलेगा, ठीक है। तो पांच नंबर पैंतालीस नंबर आपको यहां से मिल जाएंगे और ये आपके पचहत्तर नंबर होते हैं, ठीक है। फिर आगे जो जिनका प्रश्न पत्र अस्सी नंबर के लिए है उनके लिए UPDATE दी है। तो इस तरीके से ये आज का ही UPDATE है और आपका एग्जाम भी पचहत्तर नंबर का होने को है, एग्जाम आपका दो घंटे का है। तो इस तरीके से ये UPDATE है, जो यूनिवर्सिटी की तरफ से UPDATE आया वो मैंने आप तक पहुंचाया, ठीक है। जानकारी कैसी रही कमेंट करके बताइए। नोट्स नहीं लिए हैं तो ये इस नंबर पर मैसेज करके हमारे नोट्स लेकर के आप बहुत बेहतर कर सकते हैं, कम से कम, कम समय में अच्छा कर सकते हैं। अब इसकी तैयारी कैसे करनी है, लॉन्ग क्वेश्चंस कैसे पढ़ने हैं, इस पर हम और भी आपको UPDATE देते रहेंगे। Thank you so much.